जय श्री श्याम सभी श्याम प्रेमियों को, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ बांके बिहारी जी की कृपा से आप सभी कुशल होंगे। आज मैं जो आपको बताने जा रही हूँ वो है श्री रामचरितमानस का पाठ। हमें किस विधि से करना चाहिए, प्रतिदिन हमें कितने दोहे पढ़ने चाहिए, कैसे शुरू करना चाहिए, कैसे भगवान को बुलाना चाहिए, सर्वप्रथम भगवान का कैसे पूजन करना चाहिए, वो सब मैं आपको आज अपने वीडियो में बता रही हूँ। आखिर तक बने रहिएगा, बहुत ज्ञानवर्धक है, आपको बहुत अच्छा लगेगा सुनकर। कैसे लय में हम दोहा, सोरठा, छंद गाते हैं। सबसे पहले दिखाती हूँ मैं आपको अपनी व्यासपीठ, जिस पर कि मैंने रामायण को रखा हुआ है। ये है मेरी व्यासपीठ और इसके ऊपर मैंने ये लाल रंग का कपड़ा बिछाया है, ठीक है। अब मैंने रखी हुई है अपनी ये रामचरितमानस, ठीक है। देखिए ये है मेरी रामचरितमानस, हम्म, इसको मैंने रखा हुआ है। ये मेरी बहुत पुरानी है, इसीलिए बस पच्चीस रुपए की आई थी। हम्म, अब दिखाती हूँ मैं आपको इसमें भगवान के चरणार बिंदु, युगल सरकार के भगवान के ये चरणार बिंदु। सबसे पहले हमें भगवान के चरणार बिंदु को प्रणाम करना चाहिए। जब भी रामायण शुरू करें भगवान को नमन करना चाहिए। अब देख रहे हैं आप, ये आ गई विषय सूची। रामचरितमानस में विषय सूची आ गई है। इसमें आपको सभी विवरण मिल जाएगा कि सबसे पहले कौन सा अध्याय है, ये सब का आपको दिख पढ़ने में आ जाएंगे। बहुत सरल भाषा में लिखे हुए हैं। अब ये है पारायण विधि, जिसको कि आप इसमें आसानी से समझ सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली जो होती है वो मैं आपको समझा रही हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं इसको आपको पलट के दिखाती हूँ। देखिए अब है ये हृदय विन्यास और ये है अध्यानम। जब भगवान की पूजा करने बैठे तो इस की स्तुति का ध्यान करना चाहिए, भगवान को नमन करना चाहिए इस स्तुति को पढ़ के। माम बिलोके पंकज लोचन, कृपा बिलोकन सोच विमोचन, नील ताम रस श्याम काम कर, हृदय कंज मकरंद मधुपहर, जातु धान बरुत बल भंजन, मुनि सज्जन रंजन अगिगंजन। इस प्रकार हमें अथ ध्यानम करना चाहिए। अब बताती हूँ आपको मैं, ये navparayan आप देख रहे हैं ना, ये जो लिखा हुआ है ये हम कैसे करना है। तो देखिए ये प्रथम विश्राम लिखा हुआ है सेवेंटी फोर पेज पर, ठीक है। दूसरा विश्राम, विश्राम का अर्थ है कि पहले दिन हमें करनी है सेवेंटी फोर पेज पे, दूसरे दिन हमें करनी है वन ट्वेंटी फाइव पेज तक, तीसरे दिन करनी है वन सेवेंटी एट तक। इस तरीके से हमें नौ दिन में five forty four pages complete करने हैं। ये है navparayan।
सभी जो भगवान राम के भक्त हैं उनको पता होगा नवदुर्गे में रामायण पाठ का बहुत महत्व है। तो ये navparayan होता है, ये नवदुर्गे के लिए होता है। वैसे आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन navparayan ये रामायण navparayan नवदुर्गे में करते हैं उसका अति महत्व होता है राम जी का, क्योंकि उसमें राम जी की बारात निकलती है, राम जी का विवाह होता है, सारे उत्सव हर शहर में भगवान की रामलीला मनाई जाती है, उत्सव होता है। तो उन दिनों रामायण पाठ का बहुत महत्व है। तो जब आप करें, अगर navparayan करना है तो आप इस विधि से करें। अब बताती हूँ maasparayan, जो कि लोग एक महीने में रामायण का पाठ करना चाहते हैं तो उनको कैसे करना है, तो उस वो भी विधि इसमें बहुत अच्छे से दी हुई है। जैसे प्रथम विश्राम 31 पेज पर, दूसरा विश्राम 45 पेज पर, अर्थात पहले दिन हमें 31 पेज तक पढ़नी है, दूसरे दिन 45 पेज तक। अब मैं आपको ये चीज़ भी दिखाती हूँ कि 31 पेज पर आप कैसे देखेंगे कि लिखा हुआ है। देखिए, जब, जब 31 पेज आएगा ना तो मैं आपको दिखाती हूँ कि वहाँ पर ऑलरेडी लिखा रहता है कि आपको ये रोकना है। देखिए, देखिए maasparayan पहला विश्राम ये लिखा हुआ है ना, तो इसका मतलब अब हमें यहाँ तक 25 दोहे तक रुक जाना है पहले दिन, फिर दूसरे दिन हमें इसी जगह से दोबारा शुरू करना है। जब इसका विश्राम वाली जगह है वहाँ पर फिर लिखा होगा दूसरा विश्राम। इस तरीके से आप कंफ्यूज भी नहीं होंगे। इसी तरीके से navparayan का लिखा होता है, तो बिल्कुल भी रामायण पढ़ते समय हमें कंफ्यूज नहीं होना है। अब आपको बताती हूँ कि हमें रामायण पढ़नी कैसे है। उससे पहले भगवान सिया राम जी के दरबार का अपनी रामायण आपकी जो है, मेरी बहुत पुरानी रामायण है, इसलिए आप सोच रहे होंगे कैसी हो रही है, क्योंकि मेरे ये पूजा घर में इसी तरीके से रखी रहती है खुली, क्योंकि हम लोग दोनों टाइम इसमें दिया बत्ती करते हैं, आरती करते हैं। और मैं अभी नई लाने की इच्छुक नहीं हूँ, क्योंकि जो हमारी प्राचीन ग्रंथ होता है उसकी शुरू से पूजा होती आ रही है, तो उसका अति महत्व होता है। तो ये देखिए, इसमें सिया राम जी के दरबार का पहले हमें चंदन लगाकर अष्टगंध से पूजन किया है। जब भी शुरुआत करें अपनी मनोकामना के साथ करें, भगवान के श्री चरणों में अपनी मनोकामना रखें कि भगवान मैं रामायण का पाठ करना शुरू कर रही हूँ, आप मेरी मनोकामना पूरी करना। और कैसे बुलाएं भगवान को बुलाने के लिए एक स्तुति की जाती है। कथा प्रारंभ होत है, आओ हनुमत वीर, राम लखन सीता सहित, हृदय बसौ रघुवीर, सियावर रामचंद्र की जय। इस तरीके से भगवान को, श्री हरि को, सिया राम जी को आसन दिया जाता है, हनुमान जी को बुलाया जाता है। आप, मैं रामायण पढ़ रही हूँ, आप आकर स्थान लीजिए।
अब इसके बाद फिर रामचरितमानस का पाठ शुरू होता है। देखिए, वर्णानाम अर्थ संघानाम रसानाम छंदसामपि मंगलानाम च कर्तारो वंदे वाणी विनायको। ये श्लोक हैं, इनको बहुत सावधानी से धीरे धीरे आप पढ़ेंगे ना तो आराम से हो जाएंगे, जल्दबाजी करेंगे तो नहीं हो पाएंगे, ठीक है ना। अब इस तरीके से जब ये हो जाएंगे उसके बाद आता है सोरठा। ये सो लिखा हुआ है, इसका मतलब है सोरठा। जो सुमिरत सिद्ध होए गण, नायक कर वर बदन, करऊ अनुग्रह सोई बुद्ध, रासे शुभ गुण सदन। इस ये सोरठा पढ़ने की विधि है, इसको हमें सोरठा को इस तरीके से ही पढ़ना है। अब मैं आपको बताती हूँ कि चौपाई कैसे पढ़नी है। बंदऊ गुरु पद पदम परागा, सुरुचि सुवास सरस अनुरागा, अमी अमूर में चूरन चा। अब मैं आपको बता रही हूँ कि चौपाई कैसे पढ़नी है। बंदऊ गुर पद पदम परागा, सुरुचि सुवास सरस अनुरागा, अमीय मूर में चूरन चारु, समन सकल भव रुज परिवारु, सुकृति शंभु तन बिमल विभूति, मंजुल मंगल मोद प्रसूति, जन मन मंजु मुकुल मल हरनी, किए तिलक गुण गण बस करनी। इस प्रकार हमें चौपाई पढ़नी है। अब आता है दोहा। दोहे को कैसे पढ़ा जाता है? जथा सुहंजन अंज द्रग, साधक सिद्ध सुजान, कौतुक देखत शैल बन, भूतल भरे भूर निधान, सियावर रामचंद्र की जय। अब लगाया जाता है दोहा पढ़ के संपुट। अभी एक और दोहा पढ़ के मैं आपको सुनाती हूँ। सुन समझै जन मुदित मन, मज्जई अति अनुराग, लहई च सुन समझई जन मुदित मन, समझई अति अनुराग, लहई चार फल अछत तनु, साधु समाज प्रयाग, सियावर रामचंद्र की जय। अब जो संपुट लगाते हैं वो कैसे लगाते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। ओदा पहले एक दोहा, उसके बाद संपुट लगाया जाता है। उदासीन अरमीत हित, सुनत जरही खल रीत, जान पान जुग जोर जन, बिनहि करही सब प्रीत, सियावर रामचंद्र की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, दिर्वऊ सुदशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी, रामायण सुर तर की छाया, दुख भय दूर निकट जो आया, रामायण।
सुर तर की छाया, दुख भय दूर निकट जो आया। दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज्य काहू नहीं व्यापा। बोलो सियावर रामचंद्र की जय, हनुमान जी महाराज की जय। अब आपको एक छंद सुनाती हूँ। जोगी अकंटक भय पति, गत सुनत रत मूर्छित भई। रोदत बदत बहु भांत करुणा करत शंकर पही गई। अति प्रेम कर बिनती विविध विध जोर कर सन्मुख रही। प्रभु आशुतोष कृपाल शिव आ निरख बोले सही। सियावर रामचंद्र की जय। आशा करती हूँ आपको रामायण की विधि करने का तरीका समझ आ गया होगा। और रामायण को पाठ करते समय आप प्रातः स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ शुद्ध वस्त्र पहनकर पूर्व दिशा में एक आसन बिछाइए, व्यासपीठ रखिए, व्यासपीठ ना हो तो पटला रखिए, उस पर लाल कपड़ा बिछाइए, अपनी रामचरितमानस को रखिए। तब आप पाठ कर धूप दीप दीजिए भगवान को, पहले चरण में भगवान की स्तुति कीजिए। मैंने अति ध्यानम बताया था, मैंने आपको स्तुति बताई थी कैसे भगवान को बुलाया जाता है। कथा प्रारंभ होत है, आओ हनुमत वीर, राम लखन सीता सहित हृदय बसौ रघुवीर। इस प्रकार भगवान को बुला के तब अपनी रामायण को मनोकामना के साथ शुरू करें, अपने जप भी शुरू करें। फिर हम लोग श्लोक का जब पढ़ रहे हो बहुत ध्यान से पढ़ें, धीरे धीरे पढ़ें, चौपाई को ध्यान से बहुत लय से पढ़ें। दोहा आए तो उसके साथ संपुट लगाएं। मंगल भवन अमंगल हारी, दिर्बहु सुदशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल विरद संभारी, हरो नाथ मम संकट भारी। और आपने navparayan कर रहे हैं या maasparayan कर रहे हैं, आपको एक बार में इतने पाठ नहीं हो पा रहे हैं तो आप दो बार में पाठ को कंप्लीट कर सकते हैं। सुबह कर लीजिए और शाम को कर लीजिए। भगवान का नाम लेने में कोई परेशानी नहीं होती कि आप शाम को क्यों कर रहे हैं, किस समय कर रहे हैं। जिस समय भी आपका मन करे भगवान का नाम लेने बैठ जाइए। बस हाथ धो लीजिए, भगवान का कुल्ला कर लीजिए, मुंह गंदा है तो बस, और भगवान को स्तुति दिया जलाइए, धूप जलाइए और भगवान के श्री चरणों में बैठ जाइए। रामायण पाठ से बहुत शांति मिलती है और रामायण हमारे घर में सुख शांति लेकर आती है, क्योंकि भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम हमें मर्यादा का उदाहरण देते हैं, हमारे जीवन को सुंदर बनाते हैं। उनके जीवन से हमें प्रेरणा लेनी चाहिए। भगवान ने अपने इस अवतार से हमको प्रेरणा दी है कि हमें कैसे रहना चाहिए। घर में कलह क्लेश दूर होते हैं। जिस घर में रामायण की दोनों समय आरती होती है ना, उनके घर में क्लेश नहीं होते, उनके घर में कोई विपदा नहीं आती, अकाल मृत्यु नहीं होती, कोई संकट नहीं आता है। तो आप रामायण का पाठ जरूर करिएगा। नवदुर्गे आने वाले हैं, और वैसे भी प्रतिदिन आप पाँच दोहे, सात दोहे, ग्यारह दोहे या इक्कीस दोहे, इनका नियम बनाइए। प्रतिदिन कम से कम पाँच दोहे ज़रूर कीजिए। ज़्यादा नहीं हो सके तो पाँच दोहे कीजिए, लेकिन ज़रूर कीजिए। देखिए आपको खुद ही आनंद आने लगेगा और आपका मन लगने लगेगा। अभी के लिए विराम लेती हूँ। जय सिया राम।